दोस्तों ये देखिए ये है स्कूल जिसमें नेक्स्ट येर मेरा बेटा एड्मिशन लेने वाला है और अब हम लोग चलते हैं घर की तरफ तो गुद मॉर्निंग कैसे हो आप सब आई होप आप सब अच्छे होगे बहुत दिनों के बाद मैं वीडियो बना रही हूँ क्योंकि कुछ ऐसा था ही नहीं बताने के लिए डेली वही रूटीन तो आज कुछ ऐसा अलग है जो जिसकी वज़ा से हम लोग वीडियो बना रहे हैं आज आप लोग अपना सपोर्ट दीजिएगा और चैनल को सब्स्क्राइब भी कीजिएगा तो आज का मारा वीडियो इस पर है कि मेरा बेटा स्कूल में प्रमोट हो गया है जो पहले फॉर्ट स्टेंडर में था तो अब फिफ्थ में हो गया है तो आज इसको सर्टिफिकेट मिलने वाला है तो आज हम चलेंगे स्कूल और जो कि हम लोग घर से निकल चुके हैं स्कूल के लिए सुबह का टाइम है आठ बज रहे हैं अभी यहाँ पर तो स्कूल में जाकर देखेंगे क्या होता है और उसके बाद आपको बताते हैं यहाँ पर जब मैरे बेटे को सर्टिफिकेट मिल रा था तो मैं वीडियो बना नी पाए थी उसके बाद सारे बच्चो को धीहता सर्टिफिकट मिलने लगता है जैसा कि है आप स्क्रीं के बादर है जैसा कि मैं त्ब्सछ से सफोर्क उन्स कर रहा हुए हैं टीचर्स भी बहुत खुश होती हैं जब बच्चे कुछ अच्छा करते हैं और उन्हें भी बहुत प्रॉड फील होता है जब बच्चों को अच्छे मार्क्स और स्टर्टिपिकेट्स मिलते हैं और यहां पर इस पी में ऐसा नहीं है कि कौन सा बच्चा परस्ट आया और सेकेंड अगा सभी बच्चे इपने इनके लिए और यहां पर कोई यह माइनी नहीं रखता है कि फर्स्ट और सेकेंड थर्ट कौन हुआ बट जिसने जितना अच्छा किया उस बैसिस पर सबको मार्क मिलते हैं और ग्रेट दिया जाता है जिन बच्चों के मार्क्स अच्छे नहीं आए या फिर जो वीक है उनके लिए मैम ने अलग से पॉलिश की बुक दिये थाकि वो थोड़ा सीख सकें और यहां की लैंग्वेज को समझ सकें जिससे वो पढ़ने में कोई प्रॉब्लम न दिख रहा है यह यूक्रेन का है इसका नाम जेनिया है जो मेरे बेटे का बेस प्रेंड है और शुरू से अभी तक ही मेरे बेटे के साथ ही रहा है और इसे मैम बता रही है कि तुम्हें थोड़ा सा और सीखने की जरूवत है तो इसलिए इसको पॉलिश की बुक दी जा रह है यह इस बच्म के साथ गूरूप फोटो हो रही है थाकि इनकी यादे बने रहे है कि पहले वाली क्लास चीचर के साथ कैसे यादे थी तो सब लोग उने फोटो किया था मैंने फोटो की आता है सारे बच्चे आ गए हैं अपने सर्टिफिकेट्स ब्ले करके और देखे सब कितने प्यारे लग रहे हैं एक सार अच्छे लेए हैं और यह मेरे बेटे का वेश्फ्रेंड है यह उसकी टीचर स्कूल से निकल गए हैं और ये हमेरे पीछे देख रहे हैं आप स्कूल है और ये मैं आगे का फ्रेंट कर रहे हैं को कैमरा अब हम लोग बाहर निकलने वाले हैं ये हैं आप स्कूल का लोगो लगा हुआ है लेकिन इस सिफ पॉलिश लेंगमेज में ही लिखा हुआ है हम लोग घर आचुके हैं और मैंने इस सर्टिफिकेट को गूगल ट्रांसलेट कर लिया है तो मैं आपको दिखाते हूं इसका मेलिंग क्या है क्योंकि पॉलिश लेंगमेज में मुझे तो समझ में आके नहीं है लेकिन हमने इसको ट्रांसलेट किया है और ये देखिए उपर ये जो उपर सबसे उपर लोगो है मैं आपको बैक केमरा करके दिखाती हूं देखिए ये लोगो है ये पॉलैंड का लोगो है ये पॉलिश लोगों की पहचान है ये पॉलैंड की सरकार का लोगो है जैसे अपने इंडिया में सत्यमेव जैते का होता है वैसे ही ये पॉलै भालाल परमाड़ पत्र मतलब स्कूल सर्टिफिकेट और यह स्टुडेंट नेम आधित्य अगरवाल और यह देट अव बर्त है इसका मेनिंग है इसने कब जूइन किया था स्कूल तो तो साथ जन टूंसे जूइन किया था ट्वेंटी थिमें अगर भाल एक साल और उसके बा स्कूल का कोड है 221 और यह स्कूल का स्कूल कौन से एरिया में है यह लिखा हुआ है और यह वर्षवा में है तो यह वर्षव और इसका मीनिंग यह है कि इसने फॉर्थ क्लास कंप्लीट किया है और यह फिफ्ट में जाने के लिए प्रमोट हो चुका है प्रमोज इसको बोलत वह कंट्री नहीं मैं । और यह ट्वैंटीत्री में यह जाने के लिए प्रोमोट उचुके इसका मीनिंग यह और यह इसका मीनिंग है डारैटर जो लोग ऑडि आरे सीटी ओर लखते हैं इसका मीनिंग डारेक्टर का सिगनेचर और स्टैंप है यह स्टैम्प है यह डारेक्टर का सिगनेचर है माइकल स्टेपन जो कि यहां के डारेक्टर है तो यह था हमारा आज का सर्टिफिकेट दोस्तों हमने बताया कि काफी दिनों के बाद मैं वीडियो बना रही हूँ क्योंकि ऐसा कुछ बताने को था ही नहीं डेली रूटीन बेवज़ा समय बरबाद करना तो आई होप मुझे लगता है कि आपके लिए यह वीडियो हेल्फूल होगा क्योंकि अगर हम किसी दूसरी क बेरी में जाते हैं अगoss और बच्चे में चल्श का अवरे साथ में थो हमें उस देश का अख UH देश के सावस्त करते रहें तो हमने भी अपने वीडिशन के यहां करा दिया था क्योंकि कुछ तो सेख सकता है तो जिसका अगएसे मिल गया है कि इसने एक स्टेंडर tablets किया है और ये उसके future के लिए जो की बहुत important है और ये हर बच्चे के लिए है क्योंकि बहुत सारे लोग आईटी के लोग जब भी जाते हैं किसी भी country में तो किसी भी country में parents जाते हैं तो बच्चे भी जाते ही हैं और अगर वहां की country के school में admission लेते हैं महां की पढ़ाई करते हैं तो जब उन्हें certificate मिलता तो कितनी खुशी होती है जैसे कि आज मेरा बेटा इतना खुश है कि उसे कुछ एक नया मिला life में कुछ achievement मिली जो अपने देश से बाहर निकलने के बाद कुछ एक नया हासिल हुआ तो यह बहुत अच्छी बात है और बहुत बड़ी बात है सब के लिए बच्चे के लिए और parents के लिए भी हम लोग के लिए बहुत खुशी की बात है यह सब के नसीब की बात नहीं है बहु यह वीडियो आपके लिए helpful होगा और अगर आपको वीडियो यह अच्छा लगा प्लीज लाइक सेंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और मुझे भी motivate कीजिए थैंक यू